नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका दोस्तों आज कम इस वीडियो में समझेंगे डाइंग डिकलेरेशन क्या होता है देखे दोस्तों डाइंग डिकलेरेशन का सिंपल मतलब क्या होता है मरने से पहले आदमी जो बोल के गया उसको कोट में एडमिसिबल माना जाता है उसको ब डाइंग डिकलेरेशन होते हैं, फिर यह जो लीगल मेकजी में उसका मिनिंग समझेंगे, अगर पॉलिस नगर डाइंग डाइंग डिकलेरेशन को रेकोड किया है, तो उसको वैलिड माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा, वो हम समझेंगे, whether the gesture or sign is valid ये हम समझेगे अगर आपने इशारा करके बता दिया बनने से पहले कि मेरा मडर इसने किया है तो ये माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा वो हम समझेगे fitness of the person who makes dying declaration मतलब जो बंदा dying declaration दे रहा है उसका fitness क्या होना चाहिए वो आज हम समझेगे इसने बोला कि मेरा मडर इसने कर दिया मगर वो बोलने के बाद भी नहीं मरा तो उसका evidential value क्या होगा वो हम समझेगे victim filed F.I.R. and later on died अगर एक बंदा जिसके साथ गलत हुआ है उसने F.I.R. register कर वाया और फिर वो मर गया तो क्या होगा what is the different risk between dying declaration and dying deposition dying declaration और dying deposition में फरक क्या है what are the exception of a dying declaration dying declaration के exception क्या है case law क्या होगा certificate given by doctor ये सारी चीज़े हम डिटेल में समझेगे दोस्तों इससे ये इतना डिटेल में वीडियो में ने बनाया हूँ क्योंकि एक बार ये वीडियो देखोगे तो आपको सारे doubts clear हो जाएंगे मतलब कोई ऐसा बंदा जो होस्पिटल के बेड़ पर लेटा हुआ है उसने बोल दिया अपने family member को या तो डॉक्टर के सामने के मेरा murder इसने किया है so and so person तो बोलने के बाद 10-15 में मर गया ठीक है तो ये जो statement है उसको dying declaration बोलते है मरने से पहले जो भी बात आपने बोली उसको dying declaration बोलते है अब जो patient ने जो बात doctor को बताई या तो family member को बताई वो family member is a witness court में जाएंगे और वो witness man के judge को बताएंगे कि हाँ मरने से पहले मेरे जो family member जो जिसकी देथ होगे उसने बोला कि उसका murder इसने किया है जो statement है वो value माना जाता है इसको बोलते है dying declaration ठीक है for example Mr. A is a hospitalized and said something relating to his injury or death to his wife doctor or police children dying declaration अब किसी के भी सामने कर सकते हो चाहे वो doctor हो police हो कभी-कभी क्या होता है समझो मैं रास्ते में जा रहा हो मुझे किसी गाडी ने टकर मारी और police वो area में आ गए और मैंने police को पता दे कि मेरा murderer इसने किया रहेगा मुझे इसको पर doubt है तो police witness बनके जा सकती है और मेरा जो बयान है जो मैंने बोला मरने से पहले वो court में बोल सकती है and he died later on the such statement becomes dying declaration मतलब मरने से पहले मैंने जो भी बोला वो dying declaration माना जाएगा in front of woman a dying declaration can be made dying declaration जो है वो किसके सामने आप रख सकते हो ठीक है अभी देखे इसका मरने से पहले आदमी ऐसा सोचता नहीं कि प्रोफेशनल तरीके से जाए द्हाएग काँ सरह बाएफ वह वो गई अगर मैं पेशनल ठीक है मेरे रहेगा तो मैं मेरा मुला इसने किया रहेगा या तो फिर या फिर तो फिर मेरे पुलिस को भी बता सकता हूं और नेबर्स अगर समझो मेरे घर पे में मर गया तो मनरे से पहले मेरा खून जो हो इसने किया है तो वो लोग चौट में जाएंगे और मेरा जो statement है वो बोलेगे तो मेरा जो statement है जो Dying declaration है वो accept हो जाएगा court में for example Mr. P admitted in a hospital and Walsh family was there and Mr. P said that Mr. Q killed him so here it becomes dying declaration evidential value of dying declaration अगर मैं मरने से पहले कोई भी चीज़ बोलता हूं तो उसकी evidence की जो value है वो क्या होती है generally it is a rule that any statement made by a person should be examined, cross-examined and if necessary it should also re-examine then only it will be considered as well in the court generally it is a rule है कि अगर आप कोई चीज़ बोलते हो as a witness तो वो सबसे परे तो examination chief करना पड़ता है examination chief मतलब क्या? आपका वकील आपको सवाल पुछेगा और आप पूरी story जच के सामने बताओगे दूसरा है उसका cross-examination होगा सामने वाली party का वकील आपको सवाल पुछेगा और उस सवाल पे आपको yes और no में answer देना है इसको बोलते है cross-examination तीसरा है re-examination जो हर टाइम नहीं होता अगर जच को लगता है को कोई नया fact बाहर आया है तो उसको re-examination बोलते है यहाँ पे क्या होता है दोनों party के जो वकील है plenty for defendant के जो वकील है वो court को request करते है कि हमको re-examination करवाना है तो यहाँ पे क्या होता है आप जो है वो re-examination के लिए select हो जाओगे आपको फिर से सवाल का जवाब देना पड़ेगा मगर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बंदा बोल के मर गया तो वो तो court में आ नहीं सकता तो ऐसे में क्या करना पड़ता है but in case of dying declaration इसका answer यहाँ पे है it will be considered as a valid without doing examination, cross examination, re-examination why? because that person who made the dying declaration cannot come in the court because he is already dead simple मैं बोल के मर गया तो मैं court में आ नहीं सकता है ना? तो यहाँ पे क्या होता है मेरा जो statement है वो court जो सिधा-सिधा valid मान लेगी लेकिन कब valid मानेगी? अगर वो मेरे death के related हो तब मानेगी ठीक है? अगर मैंने बोल दिया कि मेरा accident इसने किया है तो मैं मारा किसलिए accident की वज़े से ना? तो यह जो accident का मैंने कहानी बताया doctor को या तो police को या तो अपनी family को तो यह सारी चीज़े मेरे death के related है death का जो circumstances होता है उसके related है तब जाके वो relevant माना जाएगा अधरवाइस relevant नहीं माना जाएगा यह बात आप ध्यान में रखे dying declaration बहुत ही important concept है इसको पर 12 माग का question भी आता है जिसको essay writing बोलते है और short note भी आते हो कभी-कभी situational question भी पूछ लेते है यहां तक कि जो one-liner question होते है वो भी पूछे जाता है तो यह आप ध्यान में रखे दोस्तों Types of the statement which are considered as a dying declaration दोस्तों दो तरह के statement होते है जिसको dying declaration माना जाता है A statement given by a person related to his cause of death जो बता था है कि आपकी death कैसे हुई उसका आपकी death का reason क्या है जैसे मैंने बता कि मुझे किसी गाडी ने टकर मारी तो यह मेरे मरने की वज़ा क्या है यह गाडी ने टकर मारी तो यह जो टकर मारी मारने वाली बात मैंने डॉक्टर को बताई या तो अपनी फैमिली को बताई या तो अपने चिल्डरन को बताई यह सारी चीजे dying declaration मानी जाती है दूसरा statement A statement given by a person related to the circumstances of the death मरने से पहले मेरे आजू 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 क्या हो रहा था कौन खड़ा था कौन नहीं खड़ा था किसने मुझे मारा वह सारी चीजे मैं अपनी फैमिली को बता सकता हूं या तो जो भी मेरे साड़ा सरांडिंग में खड़े थे उसको मैं बता सकता हूं तो यह दो तरह की चीजे हैं जिसको आप dying declaration मान सकते हो ठीक है अब बात करते हैं जो मेगजी में वो काफी important है दोस्तो नेमो मोरिटन में देखे क्या होता है अब person who gives a false statement before his death will not go to heaven अगर मरने से पहले बंदा गलत चीज बोलके मर जाता है तो स्वर्ग में नहीं जाता इसका मतलब यह हुआ इसका मतलब यह होता है कि आप मरने से पहले आदमी कभी जूट नहीं बोलता है यह जो यहां किसी डाउट किये valid माना जाता है इस डाइंक डेकलरेशन रेकोर्ड बाइद पुलिस वेलिड यस देखे दूस्तों क्या होता है अगर मेरा ष्युर्ट हुआ तो पाब्लिक जो है वो पुलिस को फोन करेगी कि आहां पे किसी बटे का आपSí आदमी कर सकते हक मुझे इसको पुलिस ने अपनी लिख लिए उस आदमी का नाम अता पता अड्रेस केसा दिखता था उसका भूलिया केसा था वगेरा तो ए सारी चीज़े जो एक्सेट माने जाती है उसको डाइंग डिकलेशन भी मानना जाता है तो ए सारी चीज़े जो पुलीस को मैंने बताई वो भी वैलिड माने जाती है ठीक है कभी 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 क्या होता है मेरे को इतनी जोर से एक्सिडेंट हुआ कि मैं कुछ बोली नहीं पार रहा हूं मुझे शौक लग गया करे मैं मदब एक्सिडेंट हो गया तो मैंने इशारा करके बता दिया मैंने कुछ बोला नहीं है मैंने सिफ इशारा करके बताया पुब्लिक म वेलिड तरीका है डाइंग डेक्राशन को बताने का कि मेरा मडर इसने किया था फॉर एग्जांबल मिस्टर आर मेट विद एक्षिडेंट और बिफोर दाइंग ही शोड़ इस फिंगर तो पर्सन वूद देट एक्षिडेंट तो यहां पर इसको भी वेलिड डाइंग डेक्राशन बोलते हैं और यह भी कोर्ट में एड्मिसिबल होता है अभी सवाल यह उठता है कि ऐसे में आप कोर्ट में किसको लेके जाओगे अगर आपके बाजू में पूलिस खड़ी है तो उसको भी आप कोर्ट में लेके जा सकते हो जिसके जामने में इशारा किया था या तो फिर पॉब्लिक जो है जिसने मुझे इशारा करते हुए देखा वो भी बंदा विट्रस बन क्या सकता है कि हां मरने से पहले इसने मुझे बताया था कि इसने मडर इसने एक्सिनेंट किया है ठीक है एक बात हो गई अब बात करते हैं फिटनेस ओफ दव परसन वू मेक्स डाइंग डिकलेशन अब परसन वू मेक्स डाइंग डिकलेशन शूद बीफीट पाई हिस में अब मेरा एक्सिन्ट हुआ उसके पहले मेरा में इंटल स्टेट क्या था वो भी इंपोर्टन होता है अगर मैं उसको हूँ तो सांने वाली पार्टी उसको डिफेंस में ले ले मैं वीक्टिम में पार्टी और में यह चीज को ले सकता है कि मरने से पिले में इस लें इस लिए उसने गलत आदमी को पकड़वा दिया है अगर मेरा में अच्छा है तो यह हमारा केस में फायदे मन होता है सामने पार्टी को और करें बना सकते है अगर में अब सर्चका है तो जाके में बोल सकते हैं बोसक्तोंि क्योंकि मर्ने से पहले यह इनिश तकि में एन फूलांगीश क सची होगा तो इसलिए ये code जो है वो इसको invalid नहीं बोल सकती इसके ओपर एक true or false कभी कभी पूछ लेते है पेपर पे यहां तक की one liner का answer भी पूछते है कि अगर एसा होता है तो क्या valid मानने जाएगा तो आपको लिखना yes it is a valid ना तो मरने से पहले आदमी जूट नहीं बोलता ये code मानती है दूसरा कोई भी लेंग्वेज में आप a dying declaration दे सकते है तो कोट उसको deny नहीं कर सकती इतना ध्यान में रख्या इप a person who makes a dying declaration doesn't die then अभी समझो मेरा accident हुआ मैं रास्ते में पढ़ा हूँ मेरा बहुत सारा खुन निकल रहा है और मैंने पुलिस को पता जिया कि मेरा murder मतलब मेरा जो accident है वो इस बंदे ने किया भी हुआ क्या public मुझे फटा फट होस्पिटल में लेके गई और मेरा medical treatment चालू हो गया तो हो सकत इस जज को बतानी पड़ेगी अपने मूँ से के मेरा accident इसने किया था ठीक है अगर तो इसको dying declaration नहीं मानते इसको मैं खुद witness मन के जाता हूँ कि मैं खुद victim हुआ तो ऐसे में क्या होता है मैं खुद मेरे मुझे खुद को जाना पड़ेगा और यहां पे मतलब as a witness में जाऊँगा और जज को बताऊँगा कि मेरा जो accident है वो इन्हों ने किया है ठीक है because dying declaration means a person who gives statement and died later on so here he is alive then he should give his statement if in front of court dying declaration का मतलब क्या है मरते मरते जो आपने statement बोला उसको dying declaration बोलते है यहां पे क्या हुआ मैं मरा नहीं लोगों ने मुझे hospital पोचा दिया और वहां पे मेरा medical treatment चालो हो गया तो हो सकता है मैं बच जाओ तो जैसे ही मैं ठीक होता हूँ जैसे ही मैं चलने फिरने लगता हूँ मुझे court बूला लेगी witness as a witness और मुझे court में बताना पड़ेगा कि मेरा जो accident है वो इसने किया था ठीक है तब जाके court उसको valid मानेगी अधरवाइस नहीं मानेगी ठीक है इन इस सिचोवेशन ही विल बिकम अपियर इस विटनेस इन फ्रंट अव कोड एंड कें गिव स्टेटमेंट अगेंस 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 दिफेंटनेंट देखें दोस्तों मैंने एक एक चीज़ कवर की है सारी टेखनिकल चीज़े पकट के मैंने इस वीडियो में डाली है यह वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा अगर आपको अच्छा लगए तो इसे लाइप करें शेर करें और सब्सक्राइब करें शुकुरिया विक्टिम फाल एंट डाइट संभे वह उख हो अपैसे अब यहां पर क्या हुआ गया मतलब में चलता फीट था था थोड़ा बहुठ और मेंने में पुली स्टेशन कर ली यह ना जैसे मैं जीगा पर पहुच्छा और में रा ऑस्पिटल जाने के तैयारी कर रहा था उसके मेरा बहुत सारा खुन निकल गया था उसकता है मेरे को हार्ट अटेक भी आजया है तो यह जो फिर पुलिस ने उसको डाइंग डिकलरेशन बोलते है क्योंकि मैं स्टेट्मेंट देखे मर गया ना मरा कैसे भी हो चाहे हो हार्ट अटेक्स हो या एक्सलेंस हो मरा ना तो इसको क्या प्रेशन जमी बोलते है तीड डाइंग डेकलरेशन कातलन ना फियर उसके हां फेलम क को कोि कोर और Mr. W ने क्या क्या ऐसा जेसे तेसे वो पुली स्टेशन चला गया और उसने एफार रिश्टर करवाद ही वाई के खिलाफ एंड ही डाइड आफर रिचिंग था होस्पिटल और वहां से डबल यू होस्पिटल जा रहा था और वह रास्ते में ही मर गया तो यहां पर क्या हुआ यह बात आप ध्यान में रखिए अब बात करते हैं इन दोनों चीजों में फरक क्या है देखें दोस्तो तो में डिफरेंस बिट्विन डाइन डिकलेशन केंड इन पर्सन जैसे डोक्टर हो गया पुलीस हो गया फैमिली मेंबर नेबर एक्सेटरा मरन अपरने से पहले आजम यहीं निसुत तब में किसको बसको बर सकता है मेरा मतरस ने किया है किसको बाद में अमर गया तो डाइन डिकलेशन के भी सामने दोनों के बीच में। अगर मैं बोलता हूँ के मेरा एक्सिदेंट इस ने किया था तो सामने वाली जो डिफेंटेंट उसका वक्किल प्रेजेंट होना चाहिए तब जाके मैं दे सकता हूं ठीक है कभी भी किसी वक्त दे सकते हैं में कभी भी दे सकते हैं तो वेल्यकों पर फुले किदर भी डे सकते हो ठीक है जाती है, what are the exception of dying declaration, dying declaration के exception क्या है, dying declaration को valid मानना है, तो बहुत सारी condition को follow करनी पड़ती है, अगर ये condition follow नहीं हुई तो उसको valid नहीं माना जाएगा, जैसे person who makes dying declaration must be competent to make his statement, अभी जो बंदा आभी समझो मैं मरने वाला हूँ, तो मेरा mental state जो अच्छा होना चाहिए, तब जाके court जो उसको valid मानेगी, अदर्वाइस dying declaration को valid नहीं माना जाएगा, other statement given by the person who died, अगर मैं जो भी चीज बोलता हूँ, मरने से पहले, अगर वो मेरे reason बता थे कि मैं क्यों मारा, जैसे accident हुआ, ये reason हो गया, किसर मुझे जहर पीला दिया, ये भी एक reason हो गया, अगर वो मेरे मरने के related statement है, तब जाके वो dying declaration को valid माना जाएगा, otherwise नहीं माना जाएगा, dying declaration made by the person should be free from any caution or fear, अगर मैं कोई declaration करता हूँ, dying declaration, तब वो किसी भी ये अपने दिल से बोलता हूँ, मैं अपने willingness से बोलता हूँ, कभी कभी येसा होते है कि police force करती है बोलने के लिए, मगर येसा यहां पर नहीं होना चाहिए, ठीक है, मैं अपनी इच्छा से बोलता हूँ, के मेरा मडर इस ने किया, तब जाके ही वो valid माना जाएगा, ठीक है, अब एक केश लो है, कृष्णा लाल वर्सीज जागुडनाथ, इन इस केस, a court said that dying declaration must be free from the outside pressure and caution should be made by will of the disease, dying declaration जो है, वो एकदम free होना चाहिए, कोई भी तरह का pressure नहीं होना चाहिए, करने के टाइम पर ठीक है, तब जाके इसको valid माना जाता है, certificate given by doctor, अब इसका मतलब क्या होते है, इसको ध्यान से समझे, certificate मतलब क्या, कभी आपने वील बनाया है, तो आपने देखा होगा, कि जो बंदा वील बनाता है, जो अपनी property अपने बचों के नाम पे करेगा मरने के बाद, उसके नाम पे एक mental certificate बनता है, कि इसका mental state कैसा है, मरने से पहले मैं जो भी बोला, और उसके साथ में अपना certificate, mental state का जो certificate है, वो बता देता हूं, कि मेरा mind जो अच्छा था जब मैं मरा, तो मेरा dying declaration का जो value है, वो अपने आप बढ़ जाएगा, देखे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लग तो प्रीजिसे से लाइ करें, शेर करो, सब्सक्राइब करें, शुक्रिया